हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब लोग मैं सोनी गर्मा तो दोस्तों गर्मी बहुत हो रही है और यह मैं प्लांट्स में डाल और चावल दूला था तो उसका पानी में प्लांट्स में डाल रही हूं और दोस्तों अब तो बहुत ज्यादा गर्मी हो रही है बारा बजे ही 42 तो दोस्तो हमारे प्लांट्स को भी इस ठंडे-ठंडे लिफिट फडिलाइजर की बहुत जादा जगवत है और दोस्तो मैंने जो है यहां पर भी यो है वेजिटेबल्स के छिलके मैं आपको बताती हूं वेजिटेबल्स के छिलके हैं इसके अंदर प्याज का छिलका है और इसमें यह देखे लीची के छिलके हैं तो इसे मैं साम को प्लांट्स में डालूँगी दोस्तो और यह हमारी प्लांट्स के लिए मंब टी एक तरसे कएते ना three one मल्टी माइक्रोनिट्रीयंट का काम करेगी और इस भरगर्मी में हमारी प्लांट को हीट स्टॉक से बचाएगी तो दोस्तो आज में पैंसिल कैक्टस दिखाना चाहरी हूं कि मेरा पैंसिल कैक्टस किता अच्छा हो गया है किता बुशी और बढ़ा है तो दोस्तो देखे ये मेरा पैंसिल केक्टस जिसे हम बारा सिंगा कहते हैं उसका प्लांट है ये छोटी सी बोतल में लगा हुआ है आप देख पा रहे होंगे कोल्डिंग की छोटी सी बोतल में लगाया है और ये देखे किता बड़ा हो चुका है और किता बुशी भी हो गया है दोस्तों और यह भी मैं जब प्लांट्स करिद ने गई थी मेरा चार से पाउस साल का प्लांट हो गया है पाउस साल पहले में इसकी छोटी सी-क अंप नर्जरी से लेकर आई थी प्लांस खरिदा था थो छोटी सी-कंप विचारे की इस तरह से नीचे लटके मैंने उस से मांग लिया था तो उसने तोड़ के मुझे दे दिया था बहुँत चोट तुसी कटिंग थी मैं आपको दिखाऊं तो побед तो सोचिए इती छोटी सी इत्ती थोटी सी कटिंग्रे रोको भालिया कहां गिरई पड़ जाता रही हों अ इती छोटी सी कटिंग थी यह देखें इती उसी कटिंग लाके मैंने मिट्टी में ऐसे ही लगा दिया था तो दोस्तो इसे पानी की रिक्वाइर्मेंट भी जाता नहीं है और इसमें से इसमें मिल्क बहुत जाता है मतलब आप हलका सा नेल्स भी से मार देंगे ना यह देखि तो इस तरह से जो है यह अपने आपको जिंदा रखता है इसे पानी की रिक्वाइन्मेंट तो बहुत ही कम है आप इसमें मैं कहते हूं दस दिन पानी न डालिये महीना भर पानी मत डालिये तो भी यह जो है चल जाएगा यह बहुत हार्डी प्लांट है रही धूप की बात त दोस्तों क्योंकि भई प्लांट्स जो है जनने के चांसिस बहुत जादा होते हैं अभी तो चाहे जितना भी मतलब हार्डी प्लांट हो लेकिन 44-48 डिग्री के आसपास जब टंपरेचर हमारा चला जाता है इधर गर्मी में तो इन लोग के लीफ्स ब्रांचिस जनने के चा तो आप एक काम कीजिए इसे शेडी एरिया में रखें दूसरी बात देखें इसका प्रपोवेशन जो है स्लोली स्लोली होता है इसकी ग्रोथ जो है बहुत धीमे धीमे बढ़ती है अब देखें इत्ती छोडी कटिंग में 5 साल पहले लेकर आई थी अब जाके जो है इसकी प्लांट के बीचो बीच और फीच रखा था ग्रूप में ही रखा था अकेले नहीं रखा था इसे क्योंकि ग्रूप में रखने से प्लांट की बहुत जल्दी बढ़ती है तो यह दिक आ इस तरह के छोटी छोटी लीव्स यह देखें आप देख पारे स्工ष निकल चोटी चोटी पत्ती तो निकल लगी है लेकिन फ्लावरिंग नहीं निकलती है इसके अंदर यह ऐसा ही सुन्दर लगता है और दोस्तो ठंड के मौसम में जो है इसकी लीव्स जो है इसकी ब्रांच और यह लीव्स जो है गोल्डन कलर में हो जाती है इतनी सुन्दर लगती है कर दोस्तों देखने में इक तरह से सूचे कहा हरी लोती है lett कर शूट हूं 2018 आप देखने नहीं हूं इस चाहिना इस बिज़ आप प्लच me जा जाक एटना अउस दर्ध चो हो दोस्तों। इसमzna मैंने तारश से बांगा था, यह बार बार इधर इधर ऊधर अधर ताथ कर रहा है। तो इसलुह मैंने इसे दूसरे प्लांट जो बड़े वाले豺 हैं, उसके साथ ही इसे रखा था। और इसके मैंने तार से ऐसे बांग दिया था ताकि आंधी पानी में या तेज हवा में यह इधर उधर ना धंगे तो दोस्तो इसकी बनावट भी देखे आप देख पारे होंगे किती सुंदर लग रही है और यह बहुत एक तरह से कहा जाए तो समझदार प्लांट है और यह जादा कुछ नहीं मांगता है बस कभी कभार जो है इसकी मिट्टी पूरी तरह से सूख जाए तब आप इसमें पा जाए ना पानी चाहिए ना लिक्विट फर्टिलाइजर चाहिए कुछ भी नहीं चाहिए यह बंदा जो है बड़ा सीधा है यह अपने आप ही दीमे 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 अपनी ग्रोथ बढ़ाता रहता है तो दोस्तो यह छोटी सी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और कमेंट जरूर किजेगा सब्सक्राइब जरूर किजेगा और अगर आपके मन में कोई भी क्वेस्चन हो कोई भी प्लांट्स को लेके तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा तो थेंक यू दोस्तो बाबाई टेक केर और यह देखें किता सुदर लग रहा है यह महासरी जी रूप भी नहीं पा रहे हैं इसे मैं रिपोर्ट करूंगी दोस्तो रिपोर्ट करूंगी तो मैं आपसे जरूर शेयर करूंगी इसकी रिपोर्टिंग जरूरी हो वही है क्य जरूर लगाईए और कटिंग लगाने के जब आप कटिंग लगाएं तो पानी एक ही बार डालिए फिर मिट्टी सूख जाने के बाद ही इसमें पानी डालिएगा नहीं तो कटिंग इसकी गल सकती है और यह देखिए भई यह और अभी जो टमप्रेचर जीस तरह का है 48 डिग रखिए इसे शेड से एरिया में डांट्स के नहीं लहां स्यूख नहीं जैता है तेगिंग जाने कहफिंड इसे rankings एक बित्फरी मत्युच के अधर को ब्लांट्स इपिजो ब Intakers की जोडी दीखा देती ह। और पहले ने इसे वीडियो यहान्ला कंश में देखिए लेकिन मैंने इसकी वीडियो भनाई थी और अपने चैनल पे शेयर भी की थी और यह देखिए यहां पर इसे रखा है इसे रख रखा है यहां पर डेविल्स बैकबोन भी लगा हुआ है दोस्तों और यह के तार को जो है मैं यह बड़ा वाला प्लांट है इसी के साथ जो है इस तरह से अटेच कर देती हूं ताकि जो आंधी पानी आए या तेज हवा चले तो ये गिरे ना और ये दोस्तों इसी तरह इसमें ये दिखे इस तरह से मैंने इन प्लांस के सेंटर में इसको लगा दिया है अब मैं जब इसे रिपोर्ट करूंगी तो इसकी वीडियो आपसे जरू शेयर करूंगी तो थेंक्यू दोस्तों बाबाई टेक केर